हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel LWD job में। डीपीएस में नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें पीजीटी, टीजीटी, PRT और नर्सरी टीचर की vacancy है। लाइब्रेरियन की भी जो है vacancy आई हुई है। सैलरी की यदि हम बात करें तो आप सभी जानते हैं कि डीपीएस में जो सैलरी है वो CBSE NORMS के अकॉर्डिंग रहती है। PRT में अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि जो कम से कम सैलरी है जो टीचर्स को रहती है वो thirty two thousand, thirty five thousand minimum salary रहती है और अधिकतम जो है इसमें fifty nine thousand two hundred sixty तक जाती है। टीजीटी में जो है सेवेंटी फोर थाउजेंड और पीजीटी में जो है सेवेंटी फाइव थाउजेंड से अधिक सैलरी रहने वाली है। ठीक है, जितना ज़्यादा जो है इसमें एक्सपीरियंस रहता है उसके अकॉर्डिंग ही सैलरी ये देते हैं। चलिए देख लेते हैं vacancy जो है कहाँ से जारी की गई है। ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाके सारी चीज़ें हम चेक करते हैं ताकि कोई भी जो है डाउट आप लोगों के मन में ना रहे। इसमें जो आवेदन करने के लिए आप लोगों को ऑफलाइन ऑनलाइन मोड दोनों तरीके से जो है आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले जो है बता देती हूँ कि vacancy कहाँ से आई है। तो vacancy registration form Delhi public school sector one twenty two Noida, यहाँ से vacancy है। ठीक है, इसमें जो है पीजीटी में फिजिक्स और केमिस्ट्री, तो क्वालिफिकेशन साथ में ही लिखती है कि पीजीटी के लिए जो है एमएससी बीएड होना है। टीजीटी मैथ्स के लिए अब देखिए यहाँ पर जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स हैं तो उसमें ग्रेजुएट नहीं बल्कि मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए सब्जेक्ट में। ठीक है, बीएड भी होना चाहिए। तो टीजीटी मैथ्स साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और सोशल साइंस में हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और geography. टीजीटी में इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत ये सब है। तो सभी में जो है मास्टर डिग्री के साथ में बीएड। अब यहाँ पर जो है PRT के लिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं, कोई कंफ्यूजन ना हो। तो इसमें प्राइमरी टीचर्स के लिए भी जो है ग्रेजुएशन या फिर मास्टर डिग्री के साथ में आपके पास बीएड होना चाहिए, तभी आप PRT में आवेदन कर पाएंगे। जिनका यहाँ सब्जेक्ट है maths, science, social science, EVS, English, Hindi, Sanskrit, French, German, तो इसमें आवेदन करें। और जिनका इनमें सब्जेक्ट नहीं है, प्राइमरी टीचर्स के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जनरल में कर सकते हैं आवेदन। इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना चाहिए। नर्सरी टीचर में देखें बीए या बीएससी साथ में बीएलएड और एनटीटी ये आपका होना चाहिए, चाहे बीएलएड हो चाहे एनटीटी हो। इसमें डीएलएड वाले भी जो है कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे नर्सरी टीचर्स के लिए। तो अभी जो है PRT के लिए जो डिग्री डिप्लोमा होता है तो इन्होंने नर्सरी टीचर के लिए कह दिया है, बाकी PRT के लिए ये बीएड मांग रहे हैं। लाइब्रेरियन के लिए बैचलर या मास्टर डिग्री होना चाहिए। PRT वोकल इंस्ट्रूमेंट और म्यूज़िक के लिए, आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए, PRT फिजिकल एजुकेशन या पार्ट टाइम कोच के लिए, तो सभी में जो है ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में, जैसे फिजिकल एजुकेशन के लिए बीपीएड एमपीएड वाले और आर्ट फाइन आर्ट की जो आपके पास डिप्लोमा डिग्री है तो PRT आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए आवेदन करें। गेम्स में जो है कौन-कौन से गेम्स हैं, फुटबॉल है, बास्केटबॉल है, athletic, table tennis, badminton, chess, swimming है। स्पेशल एडुकेटर और काउंसलर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा काउंसलिंग में, मास्टर डिग्री psychology में, बीएड या फिर डीएड। डीएड अगर आपने स्पेशल एजुकेशन में किया है तो स्पेशल एजुकेटर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, with RCI licence. Science lab attendant के लिए डिप्लोमा होल्डर या graduate with science at twelfth level, minimum तीन साल का एक्सपीरियंस जो है इसमें सिमिलर पोजीशन पर आपके पास होना चाहिए किसी भी स्कूल में। एलडीसी, यूडीसी और एडमिन अकाउंट्स, स्टेट ट्रांसपोर्ट की vacancy है, तो सभी में ग्रेजुएट या मास्टर डिग्री के साथ में अनुभव, इसमें पाँच से दस साल का अनुभव। Receptionist and PA to principal, तो इसमें जो है पाँच से दस साल का अनुभव मांग रहे हैं। अब देखिए इसमें जो है फ्रेशर अप्लाई नहीं कर सकते आप किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो फ्रेशर जिनके पास कोई अनुभव नहीं है वो अप्लाई नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इन्होंने क्या लिख दिया है, only applicant with first division या high second division at least five year experience, पाँच साल का आपके पास अनुभव जो है रिप्यूटेड पब्लिक स्कूल का होना चाहिए। सी टेट और टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे सी टेट paper वन, और अगर आप टीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे तो paper टू क्वालिफाई होना चाहिए। और इसके साथ में जो है फर्स्ट डिवीज़न है या हाई सेकंड डिवीज़न आप क्वालिफाई होनी चाहिए। तो ये सारे जो इन्होंने शर्तें हैं इसमें रखी हैं, तो फ्रेशर अप्लाई तो इसमें नहीं कर पाएंगे। बहुत कम जो है दिल्ली पब्लिक स्कूल में vacancy आती है जहां पर अनुभव नहीं मांगते हैं, बाकी सभी में लगभग अनुभव तो मांगते ही हैं, भले ही एक साल का अनुभव मांग रहे हैं, दो साल का अनुभव मांग रहे हैं। अभी कुछ समय पहले पिछले मंथ्स में ही मैंने दो वीडियो ऐसे डाले थे दिल्ली पब्लिक स्कूल के ही जहाँ पर फ्रेशर एलिजिबल हैं। तो ऐसी vacancy पर बिल्कुल गौर करा करें जिन्होंने कहीं पर भी जो है नहीं पढ़ाया है, क्योंकि डीपीएस में सैलरी काफ़ी अच्छी रहते हैं। एक बार जो है आप यहाँ पर एंटर कर जाते हैं, एक या दो साल पढ़ा लेते हैं, तो आगे फ्यूचर के लिए आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। Working knowledge of computer application is compulsory, तो अभी इसमें जो है कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज ये भी आपको होनी चाहिए, ठीक है। Form can be filled online on the website along with the registration fees. इसमें फ़ीस भी ये मांग रहे हैं, कितनी फ़ीस मांग रहे हैं, तो इन्होंने इसमें जो है टू हंड्रेड रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फ़ीस इन्होंने कहा है। अब दो तरीके से आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। कैसे, एक तो जो है यहाँ पर नीचे I agree इस पर क्लिक करके ऑनलाइन फॉर्म जो है आप फिल कर लेंगे। अगर आप दिल्ली से बाहर रहते हैं, दूर रहते हैं, तब तो आप ऑनलाइन फॉर्म ही जो है फिल करेंगे। डिमांड ड्राफ्ट जो है टू हंड्रेड रुपीज़ का आपको बनाना है और उसकी रिसिप्ट जो है इसमें अटैच्ड कर देनी है, ठीक है। और अगर आप वहीं पर रहते हैं तो रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म है मैं आप लोगों को ओपन करके दिखा देती हूँ। इसमें ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, इसे जो आप लोग हैं डाउनलोड करके प्रिंट निकालना है, इसको फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी लेनी है और इसमें अटैच करनी है, ठीक है। और स्कूल में जाके जो है सबमिट करवा सकते हैं, क्योंकि इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं।
Application form along with the receipt to be submitted at the reception of DPS sector 122 Noida. ठीक है, तो स्कूल में जाकर भी आप जमा करवा सकते हैं, जैसे भी आपको सही लगे। तो बिना अनुभव के तो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, जिनके पास पहले से ही जो है एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पर अप्लाई करें। ठीक है, अब कई बार जो है कैंडिडेट को लगता है कि हमारी vacancy पूरा वीक हो गया, इसमें तो हमारी vacancy ही नहीं आई अभी तक, तो आप वेट करें, क्योंकि अगले सेशन के लिए जो है vacancy लगातार स्कूल्स में जो है अच्छे स्कूलों में, बड़े स्कूलों में जहाँ सैलरी पैकेज काफ़ी अच्छा रहता है, जारी होगा। तो आप नज़र बनाए रखें, vacancy जैसे ही जारी होती है आप लोगों के लिए वीडियो तो बनाया ही जाता है और आपके सब्जेक्ट की vacancy आपको ज़रूर मिलेगी। बिल्कुल आप लोग धैर्य बना के रखें और अपने सब्जेक्ट की तैयारी जो है वो रेगुलर रखें। ठीक है, थोड़ा सा करंट जो जीके है वह भी आप लोग जो है तैयार करके रखें, क्योंकि कहीं पर भी आप जाते हैं तो सबसे पहले जो है आप लोगों का जो इंटरव्यू लिया जाता है, भले ही वहाँ रिटन एग्ज़ाम ना हो, इंटरव्यू भी लिया जाता है, तो आपके इंटरव्यू के साथ में करंट जीके के क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से और आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। तो विशेषकर जो है इन चीज़ों पर ज़रूर ध्यान दें। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vacancy के साथ। किसी भी राज्य की vacancy जारी होगी, आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जाएगा। Thank you.